Hello students, welcome back. तो स्टूडेंट्स, हम लोग अपना STUDY NOTE 8 पढ़ रहे थे और इसके अंदर हम लोग ऑलरेडी दो क्लासेस कवर अप कर चुके हैं। उन दो क्लासेस के अंदर इस STUDY NOTE से रिलेटेड जितना भी थ्योरी पार्ट है वो हम पूरा कंप्लीट कर चुके थे, प्लस प्रैक्टिकल पार्ट हम लोगों ने पढ़ना स्टार्ट कर दिया था। तो स्टूडेंट्स, प्रैक्टिकल पार्ट के अंदर मैं आप लोगों को सभी फॉर्मूलाज बता चुका हूं जो कि इस चैप्टर के अंदर काम आएंगे, क्योंकि ये चैप्टर टोटल फॉर्मूला बेस्ड है और सभी फॉर्मूला मैं आपको प्रीवियस दो क्लासेस के अंदर बता चुका हूं। प्लस मैंने आपको दो इलस्ट्रेशंस भी, दो इलस्ट्रेशंस भी करवा दिए थे। तो अब हम आगे बाकी और इलस्ट्रेशंस को कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना इलस्ट्रेशन नंबर 19। एक बार क्वेश्चन को हम बहुत ही आराम से पढ़ेंगे और फिर उसे सॉल्व करेंगे। देखिए, क्वेश्चन बोल रहा है कि एक एक्स लिमिटेड कंपनी है और वो एक्वायरर कंपनी है, मतलब X limited company Y limited company जो कि टारगेट कंपनी है उसको एक्वायर कर रही है। तो एक्स लिमिटेड एक्वायरर है और वाई लिमिटेड टारगेट है और उनकी कुछ डिटेल्स यहां पर गिवन है और उनकी एक्स और वाई दोनों की डिटेल्स हमको क्वेश्चन में दी गई हैं। अब देखिएगा, इसमें बताया गया है कि जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं दोनों कंपनीज के, उन लोगों बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने डील फेयर करने के लिए बोला है कि हम शेयर होल्डर्स को जो स्वैप रेशियो देंगे, क्योंकि अब एक्स लिमिटेड वाई लिमिटेड को एक्वायर कर लेगी, तो वाई लिमिटेड के शेयर होल्डर्स को एक्स लिमिटेड के शेयर्स मिलेंगे और शेयर्स किसी ना किसी रेशियो में मिलेंगे। ये मैं ऑलरेडी दो क्लासेस के अंदर बहुत बार समझा चुका हूं। तो वो स्वैप रेशियो क्या होगा? तो यहां पर नॉर्मली क्या होता है, स्वैप रेशियो हमें क्वेश्चन में गिवन होता है या फिर हम कैलकुलेट कर लेते हैं, लेकिन इस वाले क्वेश्चन में बोल रहा है कि जो स्वैप रेशियो आप कैलकुलेट करेंगे वो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। पहले आपको अर्निंग पर शेयर का एक सेपरेट स्वैप रेशियो निकालना है, फिर बुक वैल्यू का आपको सेपरेट स्वैप रेशियो निकालना है, फिर मार्केट प्राइस पर शेयर का सेपरेट स्वैप रेशियो निकालना है, उसके बाद में उनके वेट से जो कि क्वेश्चन में गिवन है वेट्स, उनसे यहां पे इनटू कर देना है और जो आंसर आएगा उसको टोटल करना है। मतलब पहले सेपरेटली स्वैप रेशियो निकालो on the basis of EPS, then book value, then market price per share, और उसके बाद में उसको वेट से इनटू कर दो।
फिर जो भी आएगा टोटल उनको प्लस करना है, that will be our final swap ratio. तो चलिए हम उसको कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहां तक हम लोगों ने क्वेश्चन देखा, एक्स लिमिटेड एक्वायरर है, वाई लिमिटेड टारगेट है, इनकी डिटेल्स हमको दी हुई हैं और स्वैप रेशियो के लिए वेटिंग मेथड का, वेट मेथड का, वेटेड मेथड का हमको यूज लेना पड़ेगा। अब हम एक एक करके कैलकुलेट करेंगे बच्चों। सबसे पहले बोल रहा है कैलकुलेट दी स्वैप रेशियो, बाकी और भी पार्ट है इसका, उसे हम बाद में देखेंगे, पहले इतना सॉल्व कर लेंगे। कैलकुलेट दी स्वैप रेशियो। अब स्वैप रेशियो निकालने के लिए हमको बहुत सारी चीजों की जरूरत पड़ने वाली है। तो एक बार हम काम करते हैं, हमें क्वेश्चन में जितनी इंफॉर्मेशन गिवन है उसको हम एक बार यहां पर लिख लेते हैं। देखिए हमें number of shares already question के अंदर गिवन है 10 एंड 7.5 और ये लैक्स में है, तो वो हमने यहां पर ले लिया। उसके बाद में हम कैलकुलेट करते हैं शेयर कैपिटल। क्यों कैलकुलेट कर रहे हैं? क्योंकि ये सभी चीजें हमें स्वैप रेशियो निकालने में हेल्प करने वाली हैं, वो हम आगे देखेंगे एक एक करके। शेयर कैपिटल कैसे कैलकुलेट करते हैं? शेयर कैपिटल कैलकुलेट करते हैं number of shares into face value. क्या हमें क्वेश्चन में नंबर ऑफ शेयर्स गिवन है? हाँ जी, 10 लैक्स। क्या हमें फेस वैल्यू गिवन है? हाँ जी, 10। तो 10 into ten equals to hundred lakhs share capital आ गई एक्स एक्वायरर के लिए। टारगेट के लिए कितनी आ जाएगी? इसके नंबर ऑफ शेयर्स हैं 7.5, फेस वैल्यू तो सबके लिए सेम है, तो इंटू 10 इसकी आ जाएगी 75 लैक्स। तो ये शेयर कैपिटल निकाल ली हमने। क्लियर ये चीज? अब उसके बाद में आता है मार्केट कैपिटलाइजेशन, जो कि हमको क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है। अभी बच्चों सिर्फ हम वही बात लिख रहे हैं जो क्वेश्चन में गिवन है, और जो हम कैलकुलेट कर सकते हैं वो हाथ की हाथ कैलकुलेट कर रहे हैं। जैसे नंबर ऑफ शेयर्स क्वेश्चन में गिवन था, उसके बेसिस पे हमने शेयर कैपिटल कैलकुलेट करी। कैसे करी? Number of shares into face value, वो हमें क्वेश्चन में गिवन है। क्यों कैलकुलेट करी? क्योंकि स्वैप रेशियो निकालने में हेल्प करेगा। कैसे करेगा? धीरे धीरे क्वेश्चन सॉल्व होगा, आपको समझ में आ जाएगा। मार्केट कैपिटलाइजेशन भी हमने लिख लिया। अब बच्चों हम निकालेंगे market price per share. Sir market price per share कैसे कैलकुलेट होगा? Market capitalisation divided by number of share. Market capitalisation divided by number of share. Market capitalisation तो टोटल वैल्यू ही तो बताता है मार्केट की। अब आपके पास में मार्केट की टोटल वैल्यू गिवन है, divided by number of shares आपके पास में है, तो एक शेयर पर कितनी कमाई हो रही है वो तो निकाल सकते हो। जैसे मैं आपसे बोलूं कि एक कंपनी है एक्स वाई जेड और वो कंपनी 100 करोड़ का उसकी मार्केट में वैल्यू है और टोटल शेयर्स उसके एक लाख हैं, तो आप कैसे निकालोगे? सौ करोड़ डिवाइडेड बाय एक लाख, तो पर शेयर की वैल्यू निकल आएगी। सेम उसी तरीके से हमें यहां भी सॉल्व करना है। मार्केट कैपिटलाइजेशन हमने अभी अभी कैलकुलेट किया 500 divided by number of shares है, तो 500 divided by 10 equals to 50, ये मार्केट प्राइस पर शेयर आ गई एक्वायरर की। टारगेट की भी ऐसे ही निकाल देंगे। इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन आया 750, क्वेश्चन में गिवन था ऑलरेडी, उसको हम डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ शेयर्स से, तो इसका मार्केट प्राइस पर शेयर आ गया सौ रुपए। ये टारगेट है। यहां तक बात समझ में आ गई। तो नंबर ऑफ शेयर्स गिवन था, शेयर कैपिटल कैलकुलेट कर ली, मार्केट कैपिटलाइजेशन गिवन था, एमपीएस कैलकुलेट कर लिया, प्राइस अर्निंग रेशियो क्वेश्चन में गिवन है टेन एंड फाइव, तो हमारा ईपीएस भी निकल आएगा, हमारा ईपीएस भी निकल आएगा, क्योंकि earning per share equals to MPS divided by price earning ratio. Sir ये फॉर्मूला कैसे बनाया आपने? एमपीएस का फॉर्मूला वैसे नॉर्मली क्या पढ़ते हैं हम, EPS into price earning ratio, मैंने लिखवाया भी है इस चैप्टर में। अब अगर मैं ईपीएस को यहां लिया हूं और एमपीएस को यहां लिया हूं, तो ईपीएस इक्वल्स टू, यहां पर ईपीएस क्या हो रहा था, इनटू हो रहा था, जब एमपीएस आएगा तो डिवाइड होना स्टार्ट हो जाएगा, तो MPS divide by price earning. सिर्फ मैंने इक्वेशन चेंज करी है, फॉर्मूला बन गया। तो फॉर्मूला लगा लो। एमपीएस हमारे पास में अभी अभी निकाला हमने, है ना, market price per share 50 divided by price earning ratio question में गिवन है, तो ये अर्निंग पर शेयर आ गया दोनों का। तो देखिए अभी तक हमने क्या करा, नंबर ऑफ शेयर्स गिवन था, यूज करके शेयर कैपिटल कैलकुलेट कर ली, मार्केट कैपिटलाइजेशन गिवन था, यूज करके मार्केट प्राइस पर शेयर निकाल लिया, प्राइस अर्निंग रेशियो गिवन था, यूज करके अर्निंग पर शेयर निकाल लिया। सबके फॉर्मूलाज हमने पढ़े हुए हैं ऑलरेडी, ऑलरेडी मैंने सभी फॉर्मूलाज लिखाए हुए हैं, यहां पर समझाता जा रहा हूं। अब देखिए नेक्स्ट दिया हुआ है रिजर्व्स एंड सरप्लस, तो इससे हम नेटवर्थ निकाल लेंगे। सर वो कैसे निकाल लेंगे? क्योंकि नेटवर्थ का मतलब होता है share capital plus reserves and surplus. Share capital देखिए हमने निकाली थी, रिजर्व एंड सरप्लस हमें क्वेश्चन में गिवन है, तो शेयर कैपिटल इसकी दी हुई है 300, रिजर्व एंड सरप्लस एक्स का दिया हुआ है 100 और इसका दिया हुआ है reserve and surplus 300 equals to 400, इसकी नेटवर्थ आ गई, लैक्स में है ये। यहां पर इसका शेयर कैपिटल हमने 75 निकाला था, प्लस 165 रिजर्व एंड सरप्लस है, प्लस कर लो 75 240 करके आ जाएगा, वो यहाँ पे आ गया।
क्लियर है ये चीज यहां तक? तो स्टूडेंट्स अभी तक हमने जो जो इंफॉर्मेशन हमको गिवन थी उसके हिसाब से शेयर कैपिटल कैलकुलेट कर ली, एमपीएस कैलकुलेट कर लिया, ईपीएस कैलकुलेट कर लिया, नेटवर्थ कैलकुलेट कर लिया। अब हम नेक्स्ट निकालेंगे book value per share. Sir ये बुक वैल्यू पर शेयर कैसे निकालते हैं? अरे मार्केट प्राइस पर शेयर कैसे निकाला था? Total market value divided by total number of shares. तो बुक वैल्यू पर शेयर कैसे निकालोगे? Total book value divided by number of shares. Sir total book value का मतलब क्या है? नेटवर्थ। नेटवर्थ का मतलब total book value. Sir net worth को बुक वैल्यू क्यों मान रहे हो? क्योंकि नेटवर्थ कहां पे लिखी रहती है? कंपनी की बुक्स में, इसलिए हम उसे बुक वैल्यू बोल रहे हैं। तो बुक वैल्यू ये रही आपकी, नेटवर्थ बुक वैल्यू ही है, divided by number of shares. Number of shares question में गिवन है, ये आपकी बुक वैल्यू पर शेयर निकल के आ गई। यहां तक स्टूडेंट्स क्वेश्चन में जो इंफॉर्मेशन गिवन थी उससे हमने चीजें कैलकुलेट करी हैं। अब देखिए हमें आखिर स्वैप रेशियो निकालना है। स्वैप रेशियो निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? स्वैप रेशियो निकालने के लिए हमें, मैंने आपको बोला था पहले ईपीएस का अलग से स्वैप रेशियो निकाल लो, बुक वैल्यू का अलग से स्वैप रेशियो निकालो, और उसके अलावा मार्केट प्राइस पर शेयर का अलग से बुक वैल्यू निकालो, स्वैप रेशियो निकालो, फिर उनका वेट कर देंगे हम। देखिए सबसे पहले निकालेंगे स्वैप रेशियो ऑन ईपीएस। कैसे निकलेगा? Earning per share of target company, जो कि हमने निकाल लिया, earning per share of target company divided by earning per share of acquirer, divided by earning per share of acquirer, मतलब 20 divided by 5 equals to 4। ये फॉर्मूला याद रखिएगा। क्यों कर रहे हैं हम ऐसा? क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है कि स्वैप रेशियो आपको वेटेड मेथड के थ्रू निकालना है। हमें क्या करना पड़ेगा? हमें तीनों का वेट दिया है, स्वैप का, उसके अलावा बुक वैल्यू का और एमपीएस का। पहले हमें स्वैप रेशियो पर, स्वैप रेशियो अर्निंग पर शेयर पर निकालना है। तो स्वैप रेशियो और ईपीएस कैसे निकालोगे? EPS of target company divided by EPS of acquirer. Next हम स्वैप रेशियो निकालेंगे बुक वैल्यू पर। क्यों निकालेंगे? क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है अर्निंग, बुक वैल्यू और मार्केट प्राइस।
तो swap ratio on book value formula वही रहेगा। यहाँ पे ईपीएस ऑफ टारगेट कंपनी था, यहाँ book value of target company divided by यहाँ ईपीएस ऑफ एक्वायरर था, यहाँ बुक वैल्यू ऑफ एक्वायरर। देखिए क्या क्वेश्चन में गिवन है ये चीज। हाँ जी, हमने अभी अभी निकाली सर। ये रही बुक वैल्यू टारगेट कंपनी की और ये रही बुक वैल्यू एक्वायरर कंपनी की, अभी अभी कैलकुलेट करी हमने, उससे हमारा स्वैप रेशियो बुक वैल्यू पर आ गया। थर्ड हम निकालेंगे swap ratio on the basis of market price, इसको एमपीएस बोल दो। तो market price of target company divided by market price of acquirer, formula तीनों का सेम है। तो market price of target company देखिए ये रहा, divided by market price of acquirer, तो कितना हो जाएगा 100 divide by 50 equals to 2। तो हमारा निकल के क्या क्या आया देखिए, ईपीएस का स्वैप रेशियो आया 4 और हमारा बुक वैल्यू का स्वैप रेशियो निकला 0.8 और मार्केट प्राइस पर शेयर का निकला 2। अब हम इन्हें इनके वेट से इंटू कर देंगे। अब देखिएगा बड़े आराम से, क्वेश्चन में गिवन है अर्निंग ईपीएस का वेट 40%, तो 4 into forty percent equals to one point six. फिर बुक वैल्यू का है 25%, तो 0.8 into twenty five percent equals to 0.2। और मार्केट प्राइस पर शेयर का वेट गिवन है क्वेश्चन में 35%, तो into thirty five percent equals to 0.7। ये हम इन तीनों ने इनका वेट कर लिया, इसको आप टोटल कर दें, 1.6 plus 0.2 plus 0.7 that is 2.5। ये आ गया आपका एक्चुअल स्वैप रेशियो। मैं दोबारा से एक बार इसको रिवाइज कर देता हूं अच्छे से। देखिए, हमें क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन गिवन थी, हमने हर इंफॉर्मेशन से एक एक चीज कैलकुलेट कर ली जिसकी हमें जरूरत स्वैप रेशियो में पड़ने वाली है, क्योंकि स्वैप रेशियो हम इस क्वेश्चन में नॉर्मली नहीं निकाल सकते, क्योंकि क्वेश्चन बोल रहा है वेटेड मेथड से निकालो। वेटेड मेथड से हमें निकालना था एक तो ईपीएस का, बुक वैल्यू का और एमपीएस का। फॉर्मूला सबका सेम है, टारगेट कंपनी का डिवाइडेड बाय एक्वायरर कंपनी का। तो टारगेट कंपनी का ईपीएस हमें निकालना था एक्वायरर का, बुक वैल्यू हमें निकालना था टारगेट एक्वायरर का, एमपीएस हमें निकालना था टारगेट एक्वायरर का। इसलिए हमने ये सब पहले से अपने पास कैलकुलेट करके रख लिया। कैसे किया? क्वेश्चन में नंबर ऑफ शेयर्स और फेस वैल्यू गिवन है, तो नंबर ऑफ शेयर्स हमने ले लिए, उससे हमने क्या निकाल ली? Share capital. शेयर कैपिटल कैसे निकलती है सर? सिंपल सी बात है, कितने टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हैं और एक शेयर कितने रुपए का है, इनटू कर दोगे तो शेयर कैपिटल निकल आएगी।
आज अगर रिलायंस कंपनी एक लाख शेयर्स इशू करना चाहती है और एक शेयर दस रुपए पे इशू करना चाहती है, तो रिलायंस की कैपिटल कितने से बढ़ जाएगी? दस लाख से बढ़ जाएगी। पढ़ा है हमने। अगर मैं इसको उल्टा कर दूं, रिलायंस कंपनी के दस लाख की कैपिटल है जिसमें कंपनी का एक लाख शेयर है और दस रुपए का एक शेयर है, वो कंपनी बाईबैक कर रही है, अपने शेयर वापस पब्लिक से खरीद रही है, वापस परचेज कर रही है। कैपिटल कितने से घट जाएगी? दस लाख से घट जाएगी। तो total number of share into price equals to share capital, वो हमने निकाल लिया। उसके बाद में हमें मार्केट कैपिटलाइजेशन गिवन था, हमने एमपीएस निकाल दिया। मार्केट कैपिटलाइजेशन मतलब total market value divided by number of share, per share की मार्केट वैल्यू आ गई। प्राइस अर्निंग रेशियो गिवन था, हमने ईपीएस निकाल लिया। कैसे? Market price per share divide by price earning ratio. Reserve and surplus given था तो हमने नेटवर्थ निकाल लिया, share capital plus reserve and surplus. और क्योंकि हमारा नेटवर्थ आ गया तो बुक वैल्यू पर शेयर आ जाएगा, क्योंकि नेटवर्थ का मतलब ही क्या होता है? Total book value divided by number of share, तो पर शेयर की बुक वैल्यू आ गई। उसको यूज करके बच्चों हमने यहां तक स्वैप रेशियो निकाल लिया। स्टूडेंट बोलता है सर मैं समझ गया, लेकिन ये जो आपका फर्स्ट था इसके अंदर आपने यहां तक हमें सॉल्व करवा दिया, अभी तो ये बचा है, ये क्या है समझाओ। समझा देता हूं। एक्स लिमिटेड कंपनी के टोटल शेयर्स दस लाख हैं, वाई लिमिटेड के टोटल शेयर्स 7.5 लाख है। क्लियर है ये चीज यहां तक? अब देखिए, उस दस लाख में से 4.75 लैक्स शेयर एक्स लिमिटेड के प्रमोटर्स होल्ड करते हैं, मतलब एक्स लिमिटेड का टॉप मैनेजमेंट, मतलब एक्स लिमिटेड के घर के लोग इतने रुपए के शेयर्स होल्ड करते हैं। तो जो बच गए शेयर दस लाख, टेन लाख माइनस फोर पॉइंट सेवन फाइव, जो बच गए रिमेनिंग शेयर्स वो फ्री फ्लोटिंग है। फ्री फ्लोट का मतलब, फ्लोट का मतलब है तैर रहे हैं ऊपर नीचे ऊपर नीचे, मतलब फ्री फ्लोटिंग है, मतलब उनको कोई भी पब्लिक में खरीद सकता है, कोई भी बेच सकता है। ये शेयर प्रमोटर के होल्ड है। सेम उसी तरह से यहां वाई लिमिटेड के अंदर फाइव लाख शेयर्स प्रमोटर होल्ड करते हैं, बचे हुए टू पॉइंट फाइव फ्री फ्लोट है, पब्लिक उनको होल्ड करती है, पब्लिक उनको खरीदती बेचती रहती है।
क्लियर है ये चीज यहां तक? चलिए, क्वेश्चन ये आपसे पूछ रहा है कि जब ये एक्विजिशन, ये मर्जर हो जाएगा, ये एक्विजिशन हो जाएगा, उसके बाद में प्रमोटर्स की होल्डिंग क्या होगी आफ्टर द एक्विजिशन, वो हमें परसेंटेज में कैलकुलेट करनी है। कर देते हैं, बड़ा इजी है, बहुत इजी है। पहले आप ये बताओ कि प्रमोटर्स की अभी प्रेजेंट में होल्डिंग कितनी है। सर एक्स लिमिटेड के लिए है 4.75 लैक्स, तो इसको हम पहले परसेंटेज में कर लें। हाँ जी सर कर लीजिए, कैसे करोगे? अरे भाई इतनी तो प्रमोटर्स की है, टोटल शेयर्स कितने हैं 10 लाख इंटू हंड्रेड, तो 47.5% एक्स लिमिटेड के अंदर है। सेम उसी तरह से 5 डिवाइड बाई, अच्छा यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं 7.5 इंटू हंड्रेड, इसमें 66.6% शेयर होल्डिंग है प्रमोटर की। ये प्रेजेंट सिनेरियो है अभी before the merger, before the acquisition. अब देखिएगा बच्चों बड़े ही आराम से और प्यार से, अब हमें प्रमोटर्स की होल्डिंग कैलकुलेट करनी है आफ्टर एक्विजिशन। उसके लिए हमें पहले क्या पता होना चाहिए? हमें यह पता होना चाहिए न्यू शेयर्स कितने इशू होने वाले हैं। अब न्यू शेयर्स कितने इशू होने वाले हैं ये हम कैसे निकालते हैं? Shares of target company into swap ratio, इसी फॉर्मूले से निकालते हैं न्यू शेयर्स। तो शेयर्स ऑफ टारगेट कंपनी कितने हैं 7.5, स्वैप रेशियो अभी अभी कैलकुलेट किया 2.5 इक्वल्स टू 18.75, अठारह लाख पिचहत्तर हजार रुपए के शेयर्स नए इशू हो जाएंगे। 18.75 हमारे लिए न्यू शेयर्स हैं। ऑब्वियस बात है, ये फॉर्मूला मैं बहुत बार बता चुका हूं आपको। चलिए, कंबाइंड शेयर कितने हो जाएंगे? टोटल कंबाइंड शेयर कितने हो जाएंगे? Total combined share after the merger, उसको हम कैसे निकालते हैं? Shares of acquirer plus new shares, या फिर ऐसा मत लिखो, ऐसा लिख लो, shares of acquirer plus shares of target company into swap ratio. बात तो वही है, हमने न्यू शेयर्स ऐसे ही निकाले हैं। तो एक्वायरर के शेयर्स पहले से कितने हैं? 10। नए शेयर्स हम देखो 10 ही है ना, अगर आप पहले चेक करोगे तो कितने हैं? 10 है। और नए शेयर्स कितने इशू कर रहे हैं? 18.75। तो एक्विजिशन के बाद टोटल शेयर्स कितने हो जाएंगे? 28.75। यहां तक सिंपल बात बताई मैंने आपको, ये दोनों बातें यहां पे मैंने लिख दी। क्लियर हो गया?
अब मुझे ये बताइए प्रमोटर की शेयर होल्डिंग टारगेट कंपनी में ऑलरेडी कितनी है? हमने निकाली थी सर 66.66, इसको अगर राउंड में कर दें तो 66.67% हो जाए। हम नए शेयर्स कितने इशू कर रहे हैं? 18.75। कौन इशू करेगा सर? एक्वायरर कंपनी। किसको इशू करेगी? टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स को या टारगेट कंपनी के प्रमोटर। प्रमोटर शेयर चल रही है तो प्रमोटर्स को। टारगेट कंपनी के प्रमोटर्स अभी कितने परसेंट शेयर होल्ड करते हैं? 66.67। तो 18.75 न्यू शेयर्स हैं, उनका 66.67% हम निकालें, क्योंकि इतना परसेंट होल्ड करता है ना प्रमोटर, तो आफ्टर दी मर्जर भी यही होल्ड कर रहा होगा। तो कितना निकल के आएगा? 12.50। तो 18.75 में से 12.50 प्रमोटर की होल्डिंग है, तो जो बच गई 6.25 वो फ्री फ्लोटिंग है जिसको पब्लिक होल्ड कर सकती है। क्लियर है यहां तक? यहां तक एकदम चीजें क्लियर है अपने? कैसे निकाला सब कुछ देखिए। हमने देखा न्यू शेयर्स कितने आएंगे, उसका फॉर्मूला मैंने बताया, shares of target company into swap ratio, combined share, shares of acquirer plus shares of target company into swap ratio, वो ये वाला हमने अभी अभी निकाला। एक्वायरर के शेयर्स हमें पता है, टोटल कंबाइंड शेयर्स पता चल गए। किसको इशू होंगे? टारगेट कंपनी के प्रमोटर्स को इशू होंगे। वो किस परसेंट पे होल्ड कर रहे हैं शेयर? 66.67% पे। तो 18.75 का 66.67% निकाल लो, 12.50। ये लैक्स में चल रहा है बच्चों। इतने शेयर्स प्रमोटर होल्ड करेंगे। जो नए शेयर्स इशू होने वाले हैं 18.75, उसमें से इतने तो प्रमोटर ले जाएंगे, बचे हुए 6.25 टारगेट कंपनी के जो नॉर्मल शेयर होल्डर्स हैं, जो प्रमोटर डायरेक्टर में नहीं बैठते, जो नॉर्मल पब्लिक है, जनता, आम जनता, उनको इश्यू होगा। यहां तक क्लियर हो गया? यहां तक मैंने आपको बता दिया। तो अब देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग आफ्टर द एक्विजिशन, पहले कितनी होल्डिंग थी? 4.75, ये प्री होल्डिंग थी। अब कितने होल्ड कर लेंगे? 12.50। तो टोटल कितने होल्ड कर लेंगे? 17.25। क्वेश्चन बोल रहा है परसेंटेज में कैलकुलेट कर दो, तो 17.25 प्रमोटर्स की होल्डिंग होगी। कितने में से होगी? टोटल शेयर्स वो कितने हैं? 28.75 इंटू 100। तो कितनी होल्डिंग आ गई प्रमोटर्स की? 60%। तो आफ्टर एक्विजिशन प्रमोटर्स होल्डिंग 60%। तो नॉन प्रमोटर होल्डिंग या फ्री फ्लोट होल्डिंग या आम जनता की होल्डिंग 40%।
ये बच्चों आपका ये फर्स्ट वाला सॉल्व हो गया। अब मेरे ख्याल से यहां तक आपको सब कुछ क्लियर होना चाहिए। एक एक चीज को मैंने यहां पर एक्सप्लेन करते हुए लिख दिया है, एक एक चीज क्लियर है ये चीज यहां तक। चलिए अब चलते हैं हम आगे, अब सेकंड पर मूव ऑन करते हैं। ये बोल रहा है अर्निंग पर शेयर निकालो ऑफ एक्वायरर। ये क्या बोल रहा है, ईपीएस, पोस्ट मर्जर ईपीएस, ऐसे लिखते हैं इसको, रुको एक सही से लिखते हैं। ये बोल रहा है post acquisition EPS of target company, that is X limited. मैंने आपको बताया था post acquisition EPS of target company का मतलब post acquisition EPS of combined firms होता है। बोला था ना मैंने, समझाया था, वजह रीजन भी बताया था ऐसा क्यों होता है, क्योंकि एक्स लिमिटेड एक्वायरर है, वाई लिमिटेड वाई लिमिटेड टारगेट है, ये इसके अंदर एक्वायर हो रही है, मतलब ये खत्म हो लेगी, मतलब कौन बचेगी, एक्स लिमिटेड। तो ऑब्वियस बात है कि कंबाइंड, दोनों कंबाइंड फर्म कहां पर अब चल रही होंगी, एक्स लिमिटेड खुद को तो चलाएगी, वाई को भी चलाएगी, तो ये ही है जो जिंदा है, ये तो मरमरा गई। क्लियर है ना ये चीज, ये तो मर गई, मर्जर मतलब मर गई, अब ये इसमें चली गई। अब एक्स लिमिटेड जो एक्वायरर है सिर्फ वही आगे चल रही होगी। तो आप चाहे से ये बोल दो post acquisition EPS of target company, या इस बात को बोल दो post acquisition EPS of combined firms, बात एक ही है, वो हमें कैलकुलेट करना है। बड़ा ही सिंपल है भाई साहब, फॉर्मूला मैं आपको दस बार बता चुका हूं। Post merger profit after tax divided by combined number of shares. Sir ये फॉर्मूला हमें याद है, आपने बताया है, हम प्रीवियस क्लासेस में क्वेश्चन भी सॉल्व कर चुके हैं। तो कंबाइंड नंबर ऑफ शेयर्स तो बच्चे हमने अभी अभी निकाला था 28.75, लेकिन सर हमारे पोस्ट मर्जर पैट कैसे निकाले? पोस्ट मर्जर पैट का मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। अरे निकाल दो, PAT of acquirer company plus PAT of target company. अरे वो तो हम निकाल देंगे सर, पर हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स एक्वायरर और टारगेट दोनों का ही नहीं पता। नहीं पता तो एक्वायरर का पता करो, फिर टारगेट का पता करो, फिर दोनों को प्लस करो, फिर इस फॉर्मूला को यूज करो।
तो सर हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकालना है दोनों का। वो कैसे निकालते हैं? Number of shares into EPS. Simple बात है, CMA FINAL के स्टूडेंट हो, है ना। प्रॉफिट, टोटल प्रॉफिट कितना हुआ भाई, ये देख लो, एक शेयर पे कितना कमा रहे हो, टोटल कितने शेयर है पता चल जाएगा टोटल कमाई कितनी है। तो हमने कैसे कैलकुलेट करना है, नंबर ऑफ शेयर्स हमें क्वेश्चन में गिवन है, नंबर ऑफ शेयर्स देखिए हमें ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन थे, एक मिनट, नंबर ऑफ शेयर्स हमें ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन थे और अर्निंग पर शेयर हम लोगों ने निकाल लिया था, निकाल लिया था ना। तो बस नंबर ऑफ शेयर्स गिवन है, अर्निंग पर शेयर हमने निकाल लिया था, पैट कर लो, number of shares into earning per share, ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ गया। तो हमें कौन सा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चाहिए? हमें चाहिए पोस्ट मर्जर पैट। तो वो कैसे निकलेगा? Post merger PAT equals to PAT of acquirer company, कितना है जी? 50, plus PAT of target company कितना है जी? 150। तो दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा? 200। क्या अब पोस्ट मर्जर ईपीएस निकल जाएगा? हाँ जी सर निकल जाएगा। कैसे निकलेगा? Post merger PAT divided by combined number of shares. तो क्या आ गया? 6.956। ये हमारा सेकंड भी सॉल्व हो गया। क्लियर है ये चीज यहां तक? यहां तक मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद में थर्ड क्या बोल रहा है? थर्ड ये बोल रहा है एमपीएस भी निकाल दो और मार्केट कैपिटलाइजेशन भी निकाल दो एक्वायरर कंपनी का आफ्टर द एक्विजिशन। और हमें यह मानकर चलना है कि मर्जर के एक्विजिशन के बाद में जो प्राइस अर्निंग रेशियो पहले थे वो ही अब है, चेंज नहीं हुआ। तो मैं आपको रिवाइज करा दूं, हालांकि मैं लास्ट क्लास में बता चुका था। पहला पॉइंट, अगर प्राइस अर्निंग रेशियो आफ्टर, ये एक्वायरर के लिए बता रहा हूं अभी मैं, price earning ratio after acquisition change हो जाता है और क्वेश्चन में गिवन है तो हम वो लेंगे। ये मैंने देखो यहां लिखवाया भी था आपको, मैं दिखा भी देता हूं। If in question price earning ratio after acquisition is given तो वो लिया जाएगा। अगर क्वेश्चन के अंदर price earning ratio after acquisition नहीं दिया है तो जो एक्वायरर का AQUISITION से पहले प्राइस अर्निंग रेशियो था एक्वायरर का वही रहेगा। तो मैं यहाँ पर एक्वायरर के लिए बात कर रहा हूँ सबसे पहले। अगर क्वेश्चन में गिवन है न्यू प्राइस अर्निंग रेशियो तो वो ले लेंगे, बट अगर नहीं गिवन है तो पहले वाला ही एक्वायरर का अब माना जाएगा। रही बात टारगेट कंपनी का, तो भैया मैंने बोला था टारगेट तो इसमें चली जाती है, तो जो एक्वायरर का होता है प्राइस अर्निंग रेशियो वही टारगेट का होता है, same as of acquirer company. ये मैं पहले भी समझा चुका हूं और ये देखो ये लिखा हुआ है, प्रीवियस क्वेश्चन में सॉल्व भी करवाया था। क्लियर ये चीज यहां तक? चलिए तो अब देखिएगा एक मिनट, हाँ जी, अब आ जाते हैं हम इस पे थर्ड पे बात कर रहे थे। तो ये बोल रहा है प्राइस अर्निंग रेशियो में कोई चेंज नहीं है, आप तो आफ्टर द AQUISITION एमपीएस निकाल दो, मार्केट कैपिटलाइजेशन निकाल दो। हाँ जी, तो हमें एमपीएस निकालना है। एमपीएस का फॉर्मूला क्या होता है? नॉर्मली नॉर्मल एमपीएस का फॉर्मूला क्या होता है सर? नॉर्मल एमपीएस का फॉर्मूला होता है earning per share into price earning ratio. तो पोस्ट मर्जर एमपीएस का फॉर्मूला क्या होगा, या post acquisition MPS equals to post acquisition EPS into post acquisition price earning ratio. Clear ये चीज? तो पोस्ट AQUISITION ईपीएस वो हम लोगों ने निकाल ही लिया था, वो है 6.956 into post acquisition price earning ratio. उसने बोला है प्राइस अर्निंग रेशियो में कोई चेंज नहीं आया, तो प्राइस अर्निंग रेशियो जो एक्वायरर का पहले था वो ही आज है, तो इंटू टेन इक्वल्स टू क्या आ जाएगा 69.56। ये मार्केट प्राइस आ गई आफ्टर द AQUISITION. स्टूडेंट बोलता है सर सिंपल है, फॉर्मूला बेस्ड है, फॉर्मूला आपने हमें पहले ही लिखा दिए थे, देखिए ये रहे, दिखा भी देता हूँ, ये रहे सभी फॉर्मूलाज यहाँ पर पूरे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दे दिए थे। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, लेकिन हमसे बोला है मार्केट कैपिटलाइजेशन भी निकाल दो। मार्केट कैपिटलाइजेशन कैसे निकालेंगे? MPS into combined number of share. MPS अभी अभी निकाला, कंबाइंड नंबर ऑफ शेयर पहले निकाल लिया था, ये मार्केट कैपिटलाइजेशन आ गया। स्टूडेंट बोलता है सर मुझे सब समझ में आ गया, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, यहां तक मेरा पूरा क्लियर हो चुका है। चलिए अब एक और चीज पूछ रहा है क्वेश्चन के अंदर, फोर्थ पॉइंट, आफ्टर ये ना फर्म है, मर्ज्ड फर्म्स, ये बोल रहा है जब हो गया ACQUISITION, उसके बाद में आपने प्रमोटर की होल्डिंग तो मुझको बता दी थी, आफ्टर ACQUISITION प्रमोटर की होल्डिंग बता दी, आप after ACQUISITION free float holding और बता दो, नॉन प्रमोटर होल्डिंग और बता दो, आम जनता की होल्डिंग और बता दो। अबे यार मुझे ये बताओ, देखो मुझे ये बताओ कि प्रमोटर की होल्डिंग कितनी है? सर साठ परसेंट। तो नॉन प्रमोटर होल्डिंग या फ्री फ्लोट होल्डिंग कितनी है? सर चालीस परसेंट। ये तो आ गया। अभी अभी मार्केट कैपिटलाइजेशन निकाला आफ्टर दी ACQUISITION, उसका चालीस परसेंट किसके पास जाएगा? फ्री फ्लोट। तो ये है आपका फ्री फ्लोट। सिंपल तो है, सब कुछ तो हमने पहले से कैलकुलेट किया हुआ है। ये आ गया फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन। भाई कैसे निकालोगे फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन? अगर फॉर्मूला लिखना चाहो लिख लो, free float market capitalization equals to total market capitalization into percentage of free float holding after ACQUISITION. तो टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन हमने अभी अभी कैलकुलेट किया था, होल्डिंग हमें पता है चालीस परसेंट है, तो बचा हुआ हमारा फ्री फ्लोट हो जाता है। यहां तक स्टूडेंट्स आपका ये इलस्ट्रेशन नंबर नाइनटीन कंप्लीट हो गया। और स्टूडेंट्स मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये इलस्ट्रेशन नंबर नाइनटीन आपके मेन एग्जाम के अंदर तीन बार आ चुका है, थ्री टाइम्स आ चुका है। अब सोचिए आठ नंबर का ये क्वेश्चन आता है या टेन नंबर का ये क्वेश्चन आता है, कितना इजी क्वेश्चन है, एक एक चीज को समझाया हुआ है, विद थ्योरी भी समझाया हुआ है, मतलब रीजंस तक बताए हैं। अगर कोई बच्चा घर पे बैठ के भी पढ़ रहा है ना तो इजीली आराम से उसे समझ में आ जाएगा। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट इलस्ट्रेशन पर, जो कि है इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स, और बहुत ही ज्यादा इजी है। देखिए क्वेश्चन समझ लें पहले आराम से, पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं। ये बोल रहा है एक एक्वायरर कंपनी है, तो हम उसे इस पूरे एग्जाम्पल में इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स में एक्वायरर के नाम से बोलेंगे और टारगेट को टारगेट के नाम से बोलेंगे। ये बोल रहा है एक एक्वायरर कंपनी एक टारगेट कंपनी को एक्वायर कर रही है और बदले में और एक्वायरर कंपनी टारगेट कंपनी को एक्वायर करने के बदले में पैसा नहीं दे रही है।
बल्कि जो ये ACQUISITION हो रहा है ये स्टॉक फॉर स्टॉक हो रहा है, मतलब एक्वायरर कंपनी अपने शेयर्स दे देगी। लेकिन क्वेश्चन ये बोल रहा है कि एक्वायरर कंपनी टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर को कैसे शेयर्स देगी? एक शेयर नब्बे रुपए का, मतलब नब्बे रुपए वाला एक शेयर टारगेट कंपनी को दिया जाएगा। क्लियर है ये चीज यहां तक? प्राइस अर्निंग रेशियो जो है उसमें कोई चेंज नहीं बताया जा रहा है आफ्टर द ACQUISITION. चलिए ठीक है, यहां तक क्वेश्चन समझ गए। ये हमें कुछ डिटेल दी हुई है यहां पर और हमसे ये सभी चीजें कैलकुलेट करने के लिए बोला गया है, तो हम सभी चीजें कैलकुलेट करेंगे एक एक करके। सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे परचेज प्राइस प्रीमियम। बहुत ध्यान से देखिएगा, बड़ा ही इजी है। क्या निकालना है हमें? परचेज प्राइस प्रीमियम। मैं फर्स्ट वाला निकाल रहा हूं। अब ये बताएं बच्चों, बड़े आराम से मुझे बताइएगा, अभी तक टारगेट कंपनी का एक शेयर कितने का है? सर साठ रुपए का क्वेश्चन में गिवन है, ये रहा। पर एक्वायरर कंपनी टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर को कितने रुपए का शेयर दे रही है? नब्बे रुपए का। मतलब मुझे एक चीज अब मैं एग्जांपल के तौर पे पूछता हूं बच्चों, आप बताइएगा। सपोज कीजिए एयरटेल कंपनी टारगेट कंपनी है और रिलायंस कंपनी एक्वायरर कंपनी है। मैं Mohit Bansal, मैंने एयरटेल मतलब टारगेट कंपनी का एक शेयर खरीदा था जो कि मुझे साठ रुपये का पड़ा था। आज एयरटेल इसके अंदर एक्वायर हो रही है, उस वजह से मुझको रिलायंस का शेयर मिलेगा जिसकी प्राइस नब्बे रुपए होगी। तो पहले मैंने कितने शेयर होल्ड करे थे? एक शेयर। अगर मैं उस शेयर को मार्केट में बेचता तो मुझे कितने रुपए मिलते? साठ। मैंने कुछ किया नहीं किया, सब कुछ अपने आप कंपनियों ने किया, लेकिन मेरे हाथ में अब एक दूसरा शेयर आ गया, ये तो चला गया, एक नया शेयर आ गया। आज भी शेयर एक है मेरे पास, लेकिन आज मैं उसे मार्केट में बेचूं तो कितना रुपया मिलेगा? नब्बे। मतलब आप देखिए टारगेट कंपनी जो है उसका शेयर प्राइस साठ रुपए है और एक्वायरर बोल रहा है कि मैं तुमको नब्बे रुपए का एक शेयर दूंगा। मतलब जो टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर हैं उनको क्या आपको नहीं लगता कि तीस रुपये का फायदा हो रहा है घर पे बैठे बैठे? That is purchase price premium. Clear है ये चीज? ये मैंने रुपीज में कैलकुलेट करा तो तीस रुपए आ गए। अगर आप इसे टाइम्स में कैलकुलेट करना चाहो तो 90 डिवाइड बाई 60 कर देना, मतलब डेढ़ गुना प्रॉफिट हो रहा है। मतलब जहां पर मेरे पास में एक शेयर साठ रुपए का था, मुझे उसका फायदा मिल गया कि मेरे पास में नब्बे रुपए का एक शेयर आ गया, तीस रुपए की ज्यादा कमाई हो रही है। स्टूडेंट बोलता है सर फर्स्ट वाला तो बड़ा सिंपल था, आ गया समझ। सेकंड वाले पर चलते हैं सर, एक्सचेंज रेशियो पे। मैं आपको एक चीज बता दूं स्टूडेंट्स, बड़े ध्यान से मेरी बात को सुन लेना, समझ लेना, ये आगे के क्वेश्चंस में बहुत हेल्प करने वाला है। अगर क्वेश्चन के अंदर एक्सचेंज रेशियो मतलब स्वैप रेशियो, अगर क्वेश्चन के अंदर exchange ratio swap ratio given है तो तो ठीक है, अगर नहीं गिवन, अगर नहीं गिवन तो जो एक्सचेंज रेशियो स्वैप रेशियो होता है वो हमेशा मार्केट प्राइस पर शेयर पर कैलकुलेट होता है। मैंने लिखा है अगर क्वेश्चन में एक्सचेंज रेशियो से रिलेटेड कुछ भी नहीं दिया हुआ है तो exchange ratio market price per share पर कैलकुलेट किया जाता है। सर फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला याद रखना है हमको, market price per share offered for the target company, मतलब वो मार्केट प्राइस जो कि एक्वायरर टारगेट कंपनी को अभी ऑफर कर रहा है AQUISITION के अंदर, divided by market price per share of acquiring company. तो बड़ा सिंपल है, मार्क ये जो एक्वायरर है ये टारगेट कंपनी को कितने रुपए का शेयर ऑफर कर रहा है, नाइंटी रुपीज का, तो 90 divided by MPS market price per share of acquirer that is 50। आ रही है मेरी बात समझ में? तो 90 डिवाइडेड बाय 50 इक्वल्स टू 1.8, ये आपके सेकंड का आंसर आ गया। बड़ा ही सिंपल है। मैंने आपको बोला अगर क्वेश्चन में market exchange ratio swap ratio से रिलेटेड कुछ गिवन है तो वो ले लेंगे, नहीं है गिवन तो swap ratio market price per share पे कैलकुलेट किया जाएगा। फॉर्मूला क्या होगा? फॉर्मूला होगा वो मार्केट प्राइस पर शेयर जो कि एक्वायरर कंपनी टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स को इस AQUISITION के अंदर ऑफर कर रही है, divided by market price per share of acquirer company. Question में इंफॉर्मेशन गिवन थी, ये हमारे पास में आ गया। अब हम चलते हैं अपने थर्ड वाले पर, वो क्या कैलकुलेट करने को बोल रहा है देखिए।
ये बोल रहा है new number, number of new shares, number of new shares. अरे भाई बड़ी सिंपल सी बात है, नंबर ऑफ न्यू शेयर्स का फॉर्मूला देखो, नंबर ऑफ न्यू शेयर्स, बहुत बार फॉर्मूला लिखवा चुका हूं, दोबारा बोल रहा हूं, shares of target company into exchange ratio या स्वैप रेशियो एक ही बात है। Shares of target company question में गिवन है बीस हजार, twenty thousand into exchange ratio. Exchange ratio अभी अभी हमने कैलकुलेट करा, दैट इज 1.8। तो कितने नए शेयर इशू किए जा रहे हैं, 36,000। ये हमारे थर्ड का आंसर आ गया। इसके बाद में नेक्स्ट अब फोर्थ के लिए पूछ रहा है पोस्ट मर्जर ईपीएस। क्या पूछ रहा है? Post merger EPS. तो पोस्ट मर्जर ईपीएस का फॉर्मूला मैं बहुत बार बता चुका हूं। मैंने आपको एक बात और बताई थी, क्या बताई थी? Post merger EPS of combined firms का मतलब post merger EPS of acquirer होता है। अभी अभी समझाया था लास्ट इलस्ट्रेशन में। और फॉर्मूला कैसे, क्या कैसे होता है, हम कैसे निकालते हैं इस बात को, ये भी मैंने आप लोगों को बड़े आराम से समझाया था कि combined PAT profit after tax divided by combined number of shares, combined PAT divided by combined number of shares. तो कंबाइंड पैट देखिए क्या क्वेश्चन में हमको गिवन है। हाँ जी सर, two lakh fifty thousand plus seventy two thousand five hundred, ये हो गया कंबाइंड पैट। क्या हमको क्वेश्चन में combined number of shares given है? वो तो सर हम निकालते हैं कंबाइंड नंबर ऑफ शेयर्स। कैसे निकालते हो, क्या फॉर्मूला होता है कंबाइंड नंबर ऑफ शेयर्स का? वो सर होता है shares of acquirer company plus new shares, या फिर ऐसे ना लिखें तो ऐसे लिख दो, shares of acquirer company plus shares of target company into exchange ratio. Sir ये हमने अभी अभी निकाला था छत्तीस हजार शेयर्स, और एक्वायरर के शेयर्स हमें पता है एक लाख दस हजार, क्वेश्चन में गिवन है, प्लस कर लो, डिवाइड कर दो, फॉर्मूला लगा दो, two lakh fifty thousand plus seventy two five hundred, ये कंबाइंड पैट है, divided by combined number of shares कितने, shares of acquirer plus new shares, new shares हमने कैलकुलेट करे थे, तो ये आपका पोस्ट मर्जर ईपीएस आ गया। स्टूडेंट बोलता है सर शुरू के चार आपने समझा दिए, टोटल फॉर्मूला बेस्ड है, हमने कैलकुलेट, हमें आ गया समझ में। और ये देखा जाए तो इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स एक तरह से आपका रिवीजन है। इसके बाद में फिफ्थ पूछ रहा है प्री मर्जर ईपीएस, मर्जर से पहले का अर्निंग पर शेयर। अरे यार, तुम्हें अर्निंग्स गिवन है, तुम्हें नंबर ऑफ शेयर गिवन है, दो लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय एक लाख दस हजार और seventy two thousand five hundred divided by twenty thousand, pre merger EPS आ जाएगा। ये मैंने यहीं पे निकाल दिया, ये रहा, ये फिफ्थ आ गया। अब इससे इजी भी कुछ चाहिए क्या students? Total profit divided by number of shares, इससे इजी ईपीएस का तो फॉर्मूला हमने कितनी बार यूज कर लिया, और सिर्फ इसी सब्जेक्ट में नहीं, आप शायद बीकॉम से यूज करते आ रहे हो और CMA INTER से यूज करते आ रहे हो यार। तो फिफ्थ हो गया। नेक्स्ट पूछ रहा है pre merger price earning ratio, pre merger price earning ratio. तो यार प्राइस अर्निंग रेशियो हम निकाल लेंगे, हमें एमपीएस गिवन है क्वेश्चन में, ईपीएस हम निकाल चुके थे, तो एमपीएस डिवाइडेड बाय ईपीएस, एमपीएस तो क्वेश्चन में गिवन था देखो पचास और इसका साठ, ईपीएस हमने निकाल लिया, तो डिवाइड कर दो फिफ्टी डिवाइडेड बाय टू पॉइंट टू सेवन, ये थ्री कर दो आगे, और क्योंकि ये फ्रैक्शन में अदरवाइज थ्री नहीं लिखोगे ना तो ये ट्वेंटी टू पॉइंट जीरो थ्री आ जाएगा आपके स्टडी मटेरियल के आंसर से, थोड़ा सा पॉइंट थ्री अलग आ जाएगा, तो बच्चे कभी कभी ना डर जाते हैं, कंफ्यूज होते हैं, इसलिए वो फ्रैक्शन का फर्क होता है, वो थोड़ा बहुत चलता है। तो प्राइस अर्निंग रेशियो प्री निकाल रहे हैं, क्वेश्चन में सब कुछ गिवन था, हमने निकाल दी, फॉर्मूला ये है। स्टूडेंट बोलता है ठीक है सर, देखिए फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, फोर्थ हो गया, फिफ्थ हो गया, सिक्स्थ हो गया, अब निकालिए सर हमारा पोस्ट मर्जर शेयर प्राइस। हाँ जी, पोस्ट मर्जर शेयर प्राइस आपकी निकाल देते हैं। इसका भी फॉर्मूला मैंने आपको बताया हुआ है कैसे होता है। सिंपल, पहले ये देखिए, ये मतलब मार्केट प्राइस पर शेयर बोल रहे हैं, मार्केट प्राइस पर शेयर का नॉर्मल मार्केट प्राइस पर शेयर का फॉर्मूला क्या होता है, EPS into price earning ratio. ये हमसे पोस्ट मर्जर पूछ रहा है, post merger market price per share equals to post merger EPS into post merger price earning ratio.
क्या पोस्ट मर्जर ईपीएस हमारे पास में है? हाँ जी सर, पोस्ट मर्जर ईपीएस हमने अभी अभी निकाला था 2.208। उसको ये 2.208 और आगे समथिंग कुछ और था, राउंड में करोगे तो 2.209 हो जाएगा ये राउंड फिगर, तो 2.209 into price earning ratio. Price earning ratio मैंने आपको बताया था, अगर क्वेश्चन में price earning ratio after the merger नहीं दिया हुआ है, और इसमें तो साफ-साफ लिखा है कि मर्जर के बाद में कुछ भी सिनर्जी की ग्रोथ नहीं आई थी, इसका मतलब जो प्राइस अर्निंग रेशियो एक्वायरर का पहले था आज भी मर्जर के बाद भी वही रहेगा। तो प्राइस अर्निंग रेशियो एक्वायरर का 22 था, वही रहेगा। आ रही है मेरी बात समझ में? तो पोस्ट मर्जर ईपीएस हमने निकाला 2.209 इनटू प्राइस अर्निंग रेशियो, ये आ गया आपका post merger market price per share. तो स्टूडेंट्स ये हमारा सेवंथ भी हो गया। एक लास्ट बचा हुआ है post merger equity ownership participation. बड़ा ही सिंपल है, एक मिनट में इसको रब कर दूं पहले। हाँ जी, अब पूछ रहा है post merger equity ownership distribution, ये कैसे निकालेंगे? ये तो बड़ा सिंपल है, number of new shares divided by total number of shares. तो टारगेट कंपनी के लिए कैसे निकालोगे, बहुत आराम से और प्यार से देखिएगा। नंबर ऑफ न्यू शेयर्स कितने थे, 36,000 हमने अभी अभी कैलकुलेट किए थे, divided by total number of shares. Total number of shares भी कितने थे हमने कैलकुलेट किए थे, 1,46,000। कैसे निकाले थे, एक्वायरर के शेयर 1,10,000 प्लस न्यू शेयर्स 36,000, इसे इंटू हंड्रेड कर लेना, ये आ जाएगा 24.66%। मतलब पता है ये क्या पूछ रहा है एक्चुअली आपसे, इस क्वेश्चन का मीनिंग समझे आप, ये पूछना क्या चाह रहा है? ये क्वेश्चन आपसे ये पूछना चाह रहा है कि जब मर्जर हो जाएगा ना, जब मर्जर हो जाएगा तो जो ये टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हैं 1,46,000, इसमें से कितने शेयर्स तो टारगेट कंपनी के लोगों को मिलेंगे और कितने एक्वायरर के पास में रह जाएंगे। तो यार सभी न्यू शेयर्स तो टारगेट कंपनी को ही मिलने, सभी न्यू शेयर्स किसको मिलने, टारगेट को, क्योंकि एक्विजिशन के अंदर नए शेयर्स इशू ही किसको किए जाते हैं, टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स को। तो फॉर्मूला तो साफ है, new shares divided by total number of shares into hundred, वो आ जाएगा 24.66%। अब एक बात बताइए, टोटल शेयर्स कितने हैं? सर टोटल शेयर्स हैं 100, अगर परसेंटेज में लूं, उसमें से टारगेट कंपनी के पास में कितने रह गए सर, 24.66%।
तो फिर एक्वायरर के पास कितने बचे सर? 75.3%। इस बात को अगर हम दूसरी तरह से निकालें तो एक्वायरर के कितने शेयर्स हैं? 1,10,000। टोटल कितने शेयर्स हैं? 1,46,000। सर एक्वायरर के तो आपने वही शेयर्स ले लिए जो मर्जर से पहले थे, वही शेयर आफ्टर दी मर्जर भी ले लिए। अब एक कह दो, एक बात बताओ, नए शेयर्स इशू किसको हो रहे हैं? टारगेट कंपनी को, टारगेट कंपनी को ना। तो एक्वायरर के अभी तो शेयर्स इतने ही है, तो 1,10,000 डिवाइडेड बाय 1,46,000 इंटू 100, तो भी आंसर आपका 75.34% ही आएगा। या फिर हम डायरेक्टली कर लें कि 100 में से 24.66% तो टारगेट कंपनी के पास है, बचा हुआ एक्वायरर के पास है। और स्टूडेंट यहां पर आपका क्वेश्चन नंबर 6 खत्म होता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया हुआ है, देखिए कितना इजी है, टोटल फॉर्मूला बेस्ड है, सभी फॉर्मूलाज मैंने लिखाए हुए हैं, कंसेप्ट आपका बिल्डअप कर दिया है। अभी तक हम काफी इलस्ट्रेशन, 3-4 इलस्ट्रेशन कर चुके हैं। एक इलस्ट्रेशन और करते हैं, इलस्ट्रेशन नंबर 9, बड़ा ही इजी है। अच्छा स्टूडेंट्स एक चीज और बता दूं, आप सोच रहे होंगे कि सर आपने स्टार्ट किया, पहले इलस्ट्रेशन कोई दूसरा कराया, फिर कोई दूसरा कराया, फिर कोई दूसरा कराया, फिर कोई दूसरा कराया, और अब आप इस पर आ गए। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि मैं आपको कंसेप्ट वाइज करवा रहा हूं। अब एक कंसेप्ट मैंने आपको पढ़ाया, उस कंसेप्ट से रिलेटेड आपके स्टडी मैट में जहां जहां जो जो इलस्ट्रेशन है मैं वो वो सॉल्व करवा रहा हूं। अब इस क्लास के बाद में फिर मैं एक नया कंसेप्ट आपको पढ़ाऊंगा और उससे रिलेटेड जो इलस्ट्रेशन होगा स्टडी मटेरियल में वो सॉल्व करवाऊंगा। एट लास्ट आपके सभी कंसेप्ट से रिलेटेड इलस्ट्रेशन सॉल्व हो जाएंगे। जो सेम मेथड वाले होंगे, जैसे मान लो 4 क्वेश्चन इलस्ट्रेशन सेम मेथड के हैं, तो उसमें से दो एक मैं सॉल्व करवा दूंगा, बाकी के आपको सॉल्व करने वो हो ही जाएंगे, उसमें से डिजिट अलग होगी, मैं सॉल्व आपको करवा चुका हूं, कंसेप्ट एक्सप्लेन हो जाएगा आपको। चलिए तो इलस्ट्रेशन नंबर 9 पर चलते हैं बच्चों। बड़ा ही सिंपल है, बहुत इजी है, बस इसकी कैलकुलेशन लेंदी है इलस्ट्रेशन नंबर 9 की, बाकी ये इलस्ट्रेशन नंबर 9 है बहुत इजी, आराम से पढ़िए क्वेश्चन को। ये बोल रहा है, मैं समझा देता हूं, ये बोल रहा है ए लिमिटेड एक कंपनी है और वो बी लिमिटेड को भी एक्वायर करना चाहती है, सी लिमिटेड को भी एक्वायर करना चाहती है। मतलब इस क्वेश्चन के अंदर एक्वायरर तो एक है हमारा A limited, but target companies दो हैं।
देखो ए लिमिटेड बी और सी दोनों को टेक ओवर करना चाहती है और उसके लिए क्वेश्चन में यहाँ पर हमें फाइनेंशियल डेटा इंफॉर्मेशन भी गिवन है। हमसे कैलकुलेट करने को बोल रहा है पहली बात प्राइस अर्निंग रेशियो। तो प्राइस अर्निंग रेशियो निकालना हमारे लिए अब बड़ा ही इजी काम है, हम आराम से प्यार से देखेंगे। सबसे पहले आप ये देखिए क्वेश्चन में आपको गिवन क्या है। सबसे पहले आपको क्वेश्चन में नंबर ऑफ शेयर्स गिवन है क्या? हाँ जी सर, हम निकाल सकते हैं नंबर ऑफ शेयर। हमें शेयर कैपिटल दी हुई है, हमें शेयर की प्राइस दी हुई है, तो नंबर ऑफ शेयर निकल जाएगा। एक मिनट, नंबर ऑफ शेयर निकल जाएगा। तो ये हमने नंबर ऑफ शेयर्स निकाल ली, क्लियर है ये चीज। और ये यहाँ पर हमने टेबल में लिख भी दी है। कैसे निकाले? टोटल जो आपकी कैपिटल है divided by number of, divided by per share की price equals to number of share. Simple accounting है। चलिए क्वेश्चन में हमें अर्निंग भी गिवन है, वो भी हमने यहाँ पर लिख ली। हमारे पास में अर्निंग आ गई, मतलब हमारे पास में प्रॉफिट आ गया, हमारे पास में नंबर ऑफ शेयर्स भी आ गए। इससे हम क्या निकाल सकते हैं? अर्निंग पर शेयर, क्योंकि फॉर्मूला है total profit divided by number of shares. तो ए के केस में प्रॉफिट कितना है? ए के केस में प्रॉफिट है आपका 90 और नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? 45, तो ईपीएस आया 2। सेम उसी तरीके से अगर मैं बात करूं तो अर्निंग कितनी गिवन है इसके अंदर, बी लिमिटेड के अंदर 18 और इसका नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे? 18, तो इसका ईपीएस आया 1। इसका कितना गिवन है? अर्निंग 18, इसका नंबर ऑफ शेयर्स आया था 9, मतलब 2। ये हमने अर्निंग पर शेयर यहाँ पे लिख दिया। स्टूडेंट बोलता है ठीक है सर, क्वेश्चन में हमको अर्निंग गिवन थी, हमने नंबर और शेयर कैपिटल और प्राइस पर शेयर गिवन थी, हमने नंबर ऑफ शेयर निकाल दिया, तो ईपीएस हमने कैलकुलेट कर लिया। सर क्वेश्चन में मार्केट प्राइस हमें ऑलरेडी गिवन है। अरे जब मार्केट प्राइस आपको गिवन है तो प्राइस अर्निंग रेशियो का फॉर्मूला लगाओ ना यार।
MPS divided by EPS. MPS question में गिवन है, ईपीएस अभी अभी हम लोग निकाल कर बैठे हैं। प्राइस अर्निंग रेशियो ए का आ गया तीस। उसी तरीके से बी का अगर हम निकालेंगे तो एमपीएस बी का है थर्टी सेवन और अर्निंग पर शेयर है वन इक्वल्स टू थर्टी सेवन, ये बी का आ गया। सी का अगर हम निकालेंगे तो मार्केट प्राइस पर शेयर सी का गिवन है फोर्टी सिक्स और <clears throat> हमारा अर्निंग पर शेयर आया था टू, तो प्राइस अर्निंग रेशियो आ गया ट्वेंटी थ्री। हमारा फर्स्ट पॉइंट सॉल्व हो गया। स्टूडेंट बोलता है जी सर बिल्कुल सॉल्व हो गया, बहुत ही इजी है, मुझे समझ में भी आ गया, बेसिक है एकदम, यहां तक तो इजी है। अब बात आती है सेकंड पॉइंट की, ये भी इजी है, बस ये लेंदी है, इसकी कैलकुलेशन लेंदी है, जिसको हम अभी देखेंगे। आखिर बोल क्या रहा है ये सेकंड वाला, एक बार इसको अच्छे से पढ़े। देखिए ये बोल रहा है कि आपको ईपीएस कैलकुलेट करना है। मैं दोबारा बोल देता हूं, आपको post acquisition EPS of acquirer calculate करना है। एक्वायरर कौन है? ए लिमिटेड। लेकिन आपको सेपरेटली सेपरेटली निकालना है, मतलब एक बार तो आपको ऐसे निकालना है कि ए लिमिटेड ने सिर्फ बी लिमिटेड को एक्वायर किया तो उसका कितना ईपीएस आएगा आफ्टर the acquisition, और फिर आपको ऐसे निकालना है कि ए लिमिटेड ने अगर सिर्फ सी लिमिटेड को एक्वायर किया तो आफ्टर the acquisition acquisition कितना ईपीएस आएगा। तो आपको सेपरेटली सेपरेटली दोनों कैलकुलेशन बिठानी है। पहले आप बी लिमिटेड के लिए बताओ, फिर आप मुझे सी लिमिटेड के लिए बताओ, और फिर आपने आंसर को जस्टिफाई करो। मतलब आप फिर मुझे कमेंट करके ये भी बताओ कि ए लिमिटेड को कौन सी कंपनी को एक्वायर करना चाहिए, बी लिमिटेड को या सी लिमिटेड को या दोनों। तो वो तो हम निकालेंगे तभी बता पाएंगे। तो देखिए हमें सेकंड पॉइंट अब बोल रहा है हमें क्या करना है, हमें निकालना है एक्सचेंज रेशियो। हमें एक्सचेंज रेशियो की जरूरत पड़ेगी क्वेश्चन में, लेकिन एक्सचेंज रेशियो के बारे में देखिए फाइनली मैं आपको बताऊंगी इतनी लंबी कैलकुलेशन बैठी, क्योंकि हम निकालेंगे कैसे, आखिर हम अपने आंसर को जस्टिफाई कैसे करेंगे। हम ना pre merger market price per share हमको गिवन है, हमें काम करते हैं post merger market price per share और निकाल लेते हैं, फिर हम कंपेयर करेंगे जैसा कि हमने अपने प्रीवियस इलस्ट्रेशंस में किया था, जो मैंने अपनी सेकंड क्लास में आपको बताया था, इससे पहली वाली क्लास। प्री मर्जर एमपीएस हमको गिवन है ऑलरेडी, इन दोनों का ले लो और उसके बाद में हम क्या करेंगे, पोस्ट मर्जर एमपीएस और निकालेंगे, फिर हम कंपेयर करेंगे। अगर मर्जर के बाद में market price per share increase हो रहा है तो, तो मर्जर कर लेना चाहिए, डिक्रीज हो रहा है तो मर्जर नहीं करना चाहिए। क्लियर है ये चीज यहां तक? अब एमपीएस निकालने के लिए, मार्केट प्राइस पर शेयर निकालने के लिए हमें बहुत सारी चीजें निकालनी पड़ेंगी। जैसे हमारे पास में अर्निंग पर शेयर होना चाहिए आफ्टर दी मर्जर, जैसे हमारे पास में after the merger profit after tax होना चाहिए, जैसे हमारे पास में after the merger exchange ratio होना चाहिए। इन सब चीजों की जरूरत हमको पड़ने वाली है क्योंकि हमें at last post merger MPS चाहिए, इसलिए तो हम एक एक करके चीजों को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम एक्सचेंज रेशियो निकालते हैं, लेकिन मैंने आपको एक बात बताई थी, मैंने आपको यह बताया था अगर क्वेश्चन में एक्सचेंज रेशियो गिवन है हम वो ले लेते हैं, लेकिन अगर क्वेश्चन के अंदर एक्सचेंज रेशियो मतलब स्वैप रेशियो गिवन नहीं है तो फिर उस केस में हम एक्सचेंज रेशियो स्वैप रेशियो की calculation market price per share के बेसिस पर करते हैं। तो एक्सचेंज रेशियो आखिर कैसे निकलेगा? तो एक्सचेंज रेशियो का फॉर्मूला मैंने लिखा है, market price per share of target company divided by market price of acquirer company. क्या क्वेश्चन में हमको market price of target company दिया हुआ है? हाँ जी। तो बी लिमिटेड के केस में अगर हम करेंगे तो वो हमारा क्या बनेगा? Market price per share of target that is 37 divided by acquirer. और सी लिमिटेड, क्योंकि हमें सेपरेटली सेपरेटली सॉल्व करना है दोनों को, सी लिमिटेड के केस में क्या बनेगा? एक्वायरर का market price per share divided by, sorry target का डिवाइडेड बाय एक्वायरर। यही बच्चों हमने यहां पर किया है और हमने ये निकाल लिया एक्सचेंज रेशियो दोनों के लिए अलग अलग। क्लियर है ये चीज? हमारे पास में अब क्या आ चुका है स्टूडेंट्स? हमारे पास में आ चुका है एक्सचेंज रेशियो। तो सर इससे हम क्या निकाल सकते हैं? इससे हम निकाल सकते हैं new shares to be issued. Sir formula क्या है? बताया है मैंने, shares of target company into exchange ratio. तो बी लिमिटेड के केस में हम करते हैं पहले बी लिमिटेड। तो बी लिमिटेड के केस में शेयर्स कितने हैं देखिए, हमने नंबर ऑफ शेयर्स निकाले थे बी के 18, तो 18 इंटू एक्सचेंज रेशियो है 0.62।
आ जाएगा 11.16। और सी लिमिटेड के केस में फॉर्मूला लगाओ, उसके नंबर ऑफ उसके नंबर ऑफ शेयर्स कितने आए थे? नाइन, नाइन ही आए थे ना, हाँ, नाइन इंटू एक्सचेंज रेशियो उसका आया था point seven six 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 equals to कितना आ जाएगा six point eight nine nine four, round figure में कर लोगे तो सिक्स पॉइंट नाइन। तो सबसे पहले हमने एक्सचेंज रेशियो निकाला, उसके बाद में हमने नए शेयर्स निकाल ली। स्टूडेंट बोलता है सर निकल गए। अब अब जब आपके नए शेयर्स निकल चुके हैं तो आपके combined number of shares shares भी निकले। Combined number of shares sir वो कैसे निकलते हैं? Shares of acquirer plus new shares, या इसको ऐसे भी लिखते हैं हम, shares of acquirer plus shares of target company into exchange ratio. ये तो हमने अभी अभी निकाल ही लिया था दोनों का। अब हमें शेयर्स ऑफ, तो बी लिमिटेड के केस में करेंगे पहले, in case of acquisition of B limited shares of acquirer कितने हैं सर? एक्वायरर के शेयर्स हैं ये रहे 45, तो बी लिमिटेड के केस में करो 45 प्लस नए शेयर्स कितने इशू होने हैं 11.16 इक्वल्स टू 56.16 तो आ गए बी लिमिटेड के केस में। सी लिमिटेड के केस में फॉर्मूला लगाओ, एक्वायरर के शेयर्स तो उतने ही रहेंगे, प्लस इसके केस में कितने नए शेयर्स हैं 6.9, तो क्या आ गया 51.9 ले लेते हैं राउंड। क्लियर है? तो हमने एक्सचेंज रेशियो निकाल दिया, हमने नए शेयर्स निकाल दिए, हमने कंबाइंड नंबर ऑफ शेयर्स निकाल दिए। अब हम क्या कैलकुलेट कर पाएंगे? अब हम कैलकुलेट करते हैं कंबाइंड पैट। क्या कैलकुलेट करें? कंबाइंड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। वो कैसे निकालते हैं? PAT of acquirer plus PAT of target. तो हम निकालेंगे बी लिमिटेड के केस में पहले। क्या पैट ऑफ एक्वायरर हमको क्वेश्चन में गिवन है? देखिए आराम से। हाँ जी सर, हमको अर्निंग दी हुई है 90, तो एक्वायरर का तो आ गया 90। बी लिमिटेड, इसके पहले वाले केस में बी लिमिटेड टारगेट है हमारा, उसका कितना है 18, जोड़ दोगे तो 108। सी लिमिटेड के केस में निकालो तो एक्वायरर का तो वही रहेगा और सी का कितना है, इसका भी 18 ही है, तो दोनों का सेम ही आने वाला है 108। तो हमने अब कहां तक पहुंच गए, हम यहां तक पहुंच चुके हैं। अब हम क्या निकाल लेते हैं, अब हम कंबाइंड अर्निंग पर शेयर निकाल लेते हैं।
अब हम कंबाइंड अर्निंग पर शेयर निकाल लेते हैं। फॉर्मूला क्या है? Combined profit after tax divided by combined number of shares, यही है। तो पहले बी लिमिटेड के केस में निकालिए, बी लिमिटेड के केस में निकालिए। कंबाइंड पैट हमारा बी लिमिटेड के केस में 108 आया था, 108, और कंबाइंड नंबर ऑफ शेयर्स कितने आए थे देखिए 56.16। तो ये आ जाएगा आपका 1.93 राउंड फिगर में। सी लिमिटेड के केस में भी निकालेंगे हम। सी लिमिटेड के केस में कंबाइंड पैट इसमें भी वही था 108 डिवाइडेड बाय इसके अंदर टोटल शेयर्स कितने थे 51.9 इक्वल्स टू 2.0809, यही आया आपका। चलिए अब देखिए, अगर हम चाहें ना स्टूडेंट्स तो बिना एमपीएस निकाले भी ईपीएस से कंपेयर कर सकते हैं। तो हमारा पोस्ट मर्जर ईपीएस देखिए बी लिमिटेड के केस में 1.93 लिख दें राउंड फिगर में, इसको वैसे लिखें तो फ्रैक्शन में ऐसे लिख दो। और सी लिमिटेड के केस में हमारा ईपीएस कितना आ रहा है, ये ईपीएस निकालने के लिए हमें ये सब निकालना था, वो हमने निकाल लिया। प्री मर्जर ईपीएस हमने पहले ही कैलकुलेट कर लिया था। क्लियर है ये चीज? तो ये आ रहा है। अब देखो एक्रीशन निकालो। एक्रीशन, एक्रीशन क्या होता है? Post merger minus pre merger, मतलब दोनों का डिफरेंस। जब मर्जर हो जाएगा तो अगर A limited company B limited company को एक्वायर करेगी, अगर, अगर ए लिमिटेड बी लिमिटेड को एक्वायर करेगी तो मर्जर के बाद में ईपीएस 1.93 हो जाएगा, जो कि पहले 2 था, मतलब इतने से रिड्यूस हो जाएगा, नेगेटिव में चला जाएगा। सी लिमिटेड के केस में पहले 2 था ईपीएस, बढ़कर 2.0809 हो जाएगा, मतलब इतना इंक्रीज हो जाएगा। तो बच्चों आप क्या कंक्लूजन दोगे? आप बोलोगे कि ए लिमिटेड को बी लिमिटेड को एक्वायर नहीं करना चाहिए, सिर्फ सी लिमिटेड को एक्वायर करना चाहिए, सिर्फ सी लिमिटेड को एक्वायर करना चाहिए, क्योंकि सी लिमिटेड को एक्वायर करने से ईपीएस प्रॉफिट में जा रहा है, बी लिमिटेड को एक्वायर करने से माइनस में जा रहा है। क्लियर है ये चीज यहां तक? तो स्टूडेंट्स यहां तक हम लोग अपने कुछ इलस्ट्रेशन सॉल्व कर चुके हैं। एक बार आप लोग यहां तक पहले प्रैक्टिस करें, देन उसके बाद में हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। हम लोग, मैं दोबारा बता दूं स्टूडेंट्स, आपके स्टडी मटेरियल के अंदर जो इलस्ट्रेशंस दिए हैं, टोटल 27 या समथिंग इलस्ट्रेशंस हैं, उनमें से जो सेम मेथड वाले इलस्ट्रेशन है उनके एक दो में सॉल्व करवा दूंगा प्रॉपर एक एक फॉर्मूला को बताकर। बाकी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी खुद को। आ रही है मेरी बात समझ में? यहां पर आप भी तो प्रैक्टिस करोगे तो फॉर्मूलाज गिवन है, जो आपको क्वेश्चन मैं दूंगा करने के लिए, जो आपको खुद को करना है, उसमें बस डिजिट चेंज होगी, उसका मैं पहले ही आपको सॉल्व करवा चुका हूं। तो चलिए ये क्लास आज की यहां पर एंड होती है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you student.